हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगा कि गाय भैंस के दूध बढ़ाने का टीका। यदि आपकी गाय भैंस का दूध यदि कम हो गया है या दूध की मात्रा नहीं बढ़ पा रही है तो आपको कौन से टीके का प्रयोग करके अपनी गाय भैंस का दूध बढ़ा सकते हैं। बहुत इस तरह के कमेंट्स आते हैं पशुपालकों के भी, वेटरनेरियन के भी कि सर गाय भैंस के दूध बढ़ाने का कौन से इस तरह का इंजेक्शन या टीका आता है जिससे कि गाय भैंस का दूध बढ़ा सकते हैं, जो कि किसी भी तरह का कोई नुकसान भी न करे और किसी तरह का कोई साइड इफेक्ट भी उस टीके से न हो। तो उस तरह का इंजेक्शन व टीका मैं आपको बताऊंगा कि यदि आप अपनी गाय भैंस का दूध बढ़ाना चाहते हैं, किस तरह के सिम्टम्स यदि आपकी गाय भैंस में देखने को मिल रहे हैं तो उस स्थिति में आप उस इंजेक्शन या टीके का प्रयोग अपने पशुओं में करवाएं और बेटर रिजल्ट पाएँ। वीडियो लंबी होगी, स्किप करके मत देखना, स्टेप बाय स्टेप बताया जाएगा। तो आप जो इस चैनल पर भी नहीं जुड़े तो Subsribe जरूर कर लें, क्योंकि चैनल पर बहुत ही सही जानकारी वीडियो दी जाती है। देखो, जब भी यदि पशु में दूध की मात्रा यदि डाउन होती है, बहुत ज़्यादातर जो पशु में देखा गया है कि पशु में ब्याने के बाद में पशु में इस तरह की दिक्कत देखने को मिलती है। ब्याने के बाद में कई बार तो पशु में अचानक दूध कम हो जाता है या पहले ब्यावत से पशु में दूध की मात्रा कम हो जाती है। और रही बात, कई बार इस तरह की दिक्कत देखने को मिल गई है कि पशु एक महीने तक तो ब्याने के एक महीने तक तो अच्छा दूध देता है, पीक पर भी रहता है, उसमें किसी तरह की कोई दिक्कत नहीं आती, बट बाद में धीरे धीरे पशु में दूध की मात्रा है वह कम होती जाती है। चाहे आपकी गाय हो या भैंस, दोनों में इस तरह की दिक्कतें देखने को मिलती हैं। तो इस तरह की दिक्कतें क्यों देखने को मिलती हैं? देखो, इस तरह की दिक्कतें यदि पशु में देखने को मिलती हैं तो किसी भी तरह की कोई भी दिक्कतें पशुओं में, या कोई तो विटामिन्स, कैल्शियम, फास्फोरस, मिनरल्स, इस तरह की दिक्कतें पशुओं में सबसे ज़्यादा देखने को मिलती हैं। और इसी तरीके से आप अपने पशुओं का दूध बढ़ा सकते हैं। या कई बार पशुओं में जिस प्रकार से हीट स्ट्रेस हो गया या अदर मेटाबॉलिक डिजीज़ हो गई, किसी भी तरह की यदि जो मेटाबॉलिक पेट से संबंधित कोई इस तरह की बीमारी हो गई जो आप अपने पशुओं की पहचान नहीं पाते या सिम्टम्स वह देख नहीं पाते, फिर यदि आपके पशु में इस तरह की दिक्कत है तो आप उस तरह के इंजेक्शनों का प्रयोग करके आप अपने पशुओं में मेटाबॉलिज्म से संबंधित कोई दिक्कत है तो उनको भी कंट्रोल कर सकते हैं। या पशुओं में जिस प्रकार से वीकनेस, कमजोरी या अदर कोई दिक्कत आ गई है तो उन्हें भी आप कंट्रोल कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा रिजल्ट उस तरह की दिक्कतों में देखने को मिलता है। कई बार देखा होगा कि पशु में कई तरह के जो रोग हो जाते हैं, जिस तरह से बैक्टीरियल है, वायरल डिजीज़ है, वह यदि पशु में हो जाती है तो वहाँ पर आपके जो वेटरनेरियन है वह एंटीबायोटिक जो इंजेक्शन है उनका प्रयोग करते हैं। यदि पशु बीमार है या एंटीबायोटिक इंजेक्शन का प्रयोग भी नहीं कर रहे हैं, या पशु जिस तरह से बीमार है डायरिया दस्त हो रहा है तो उसमें आप एंटीबायोटिक बोलस का प्रयोग कर रहे हैं, या कहीं घाव फोड़े फुंसी हो गई वहाँ पर आप एंटीबायोटिक बोलस का प्रयोग कर रहे हैं, तो स्वाभाविक है कि उससे आपकी पशुओं की दूध की मात्रा कम होगी। कोई भी इंजेक्शन लगा रहे हैं तो उससे दूध की मात्रा कम होगी, टेबलेट बोलस दे रहे हैं तो उससे भी दूध की मात्रा कम होगी, तो उसको आप कैसे कंट्रोल कर सकते हैं। या साथ में पशु में देखा गया है कि पशु में जिस तरह से मेस्टाइटिस यदि पशु में रोग हो जाता है, थनैला रोग हो जाता है, तो वहाँ पर पशु में दूध की मात्रा कम हो जाती है। या पशु में किसी भी तरह की लीवर से संबंधित कोई दिक्कत हो गई उसकी वजह से, लेकिन आप अपने पशुओं को साथ में दे रहे हैं लेकिन फिर भी आपके पशु का दूध नहीं बढ़ पा रहा है, तो आपके पास नज़दीक यदि वेटरनेरियन है उनसे आप जो मैं इंजेक्शन बता रहा हूँ उस तरह के इंजेक्शनों का प्रयोग कर सकते हैं। या जो नए वेटरनेरियन देख रहे हैं वह भी यदि पशु में इस तरह की यदि दिक्कत हो जाती है तो उन इंजेक्शनों का प्रयोग उन पशुओं में करवा सकते हैं यदि आपको बेटर रिजल्ट लेना है तो। इसमें सबसे पहले जो इंजेक्शन आता है वह बता रहा हूँ मैं आपको। इंजेक्शन जिस तरह से कैल्शियम का इंजेक्शन है, जिस तरह से कालविट बारह है, न्यू कालविट बारह इंजेक्शन आता है जिसके अंदर कैल्शियम आता है, विटामिन डी थ्री भी आती है, विटामिन बी बारह भी आता है, जिसके अंदर विटामिन डी थ्री कैल्सीफेरोल हो और विटामिन बी बारह साइनोकोबालामिन हो। क्योंकि विटामिन बी बारह यदि जिस इंजेक्शन में होती है वह पशुओं में दूध की मात्रा तो बढ़ाता ही बढ़ाता है। विटामिन डी और विटामिन बी बारह जिस इंजेक्शन में होगा वह पशु में दूध की मात्रा भी बढ़ाएगा, पशु में ब्लड के अंदर आरबीसी की मात्रा को भी बढ़ाएगा। यदि ब्लड में ब्लड बनेगा तो पशु में दूध की मात्रा भी बढ़ेगी। तो आप इस इंजेक्शन या इस टीके का प्रयोग अपने पशु में करवा सकते हैं, जो इस तरह का ये टीका आता है, जो आपको दिख रहा है ये इस तरह का टीका आता है। यदि आपको कालविट न्यू बारह नहीं मिल रहा है तो आप जो मैनकाइंड का आता है कैल्शियमस्ट इंजेक्शन, इस इंजेक्शन का भी प्रयोग कर सकते हैं। इसमें भी इसी तरह के साल्ट मिले हुए होते हैं, जो कि इस तरह का ये इंजेक्शन आता है। कहने का मतलब है कि कोई भी अच्छे ब्रांड का जो Calcium injection और विटामिन बी बारह जिसके अंदर मिले हुए हैं साथ में, उस इंजेक्शन का प्रयोग आप अपने पशुओं में करवा सकते हैं। अब इसकी डोज कितनी है, देखो जिन पशुओं का बॉडी वेट साढ़े तीन सौ से चार सौ के जी के बीच में है या पाँच सौ के जी के बीच में है, तो पंद्रह एम एल से लेकर के बीस एम एल इंट्रामस्कुलर, ये सिर्फ और सिर्फ इंजेक्शन उन पशुओं में इंट्रामस्कुलर या पुट्ठों में या गर्दन में, यानी ये सिर्फ और सिर्फ मांस में इंजेक्शन लगता है। तो आप इस इंजेक्शन का प्रयोग अपने वेटरनेरियन से लगातार तीन दिन पाँच दिन कंटिन्यूटी करवा सकते हैं। डोज आपको 15 एम एल से लेकर के 20 एम एल। जिन पशुओं का बॉडी वेट बहुत ज़्यादा हाई है, 600 700, कई बार 600 के जी है, जिन भैंस, कई भैंस इस तरह की देखेंगे जिनका वजन ज़्यादा होता है, या कोई गाय ऐसे हैं जिनका वजन ज़्यादा होता है, तो आप उसमें 25 एम एल भी प्रयोग करवा सकते हैं। तो आप इस इंजेक्शन का एक और बताना चाहता हूँ कि जो कैल्शियम का इंजेक्शन आता है, ये इंजेक्शन यदि पशुओं में जिस तरह से दिक्कत हो गई है, पशुओं का टेम्परेचर बहुत ज़्यादा हाई हो गया है, यानी प्रोटोजोआ जनित रोग हो गया है, तो उस तरह की स्थिति में आपको ये इंजेक्शन साथ में नहीं लगाना है। किसी तरह की कोई बीमारी नहीं है, पशु का टेम्परेचर नॉर्मल है या पशु का टेम्परेचर थोड़ा कम है, तो उसी स्थिति में या पशु आपका खाना पीना जुगाली कर रहा है, दूध नहीं दे रहा है, उसी स्थिति में ही आपको ये इंजेक्शन लगवाना है, तभी आपको बेटर रिजल्ट मिल पाएगा। अब इनके साथ आपको एक दूसरा इंजेक्शन लगवाना है, वह इंजेक्शन लगाना है iodised vitamin A D E and biotin injection. जिस तरह से वी फाइव इंजेक्शन आता है, जो कि मैं हर वीडियो में कई वीडियो इस तरह के हैं जो बताता हूँ। ये दूध बढ़ाने में भी मदद करता है, पशुओं को स्ट्रेस में भी जाने से रोकता है, पशुओं की जो वज़न कम हो गया है उसकी मात्रा को वज़न भी बढ़ाता है, वेट गेन करने में भी काम आता है। और कई तरह के जो मेटाबॉलिज्म से संबंधित रोग हो गए हैं ब्याने के बाद में, मेस्टाइटिस है, पीपीएच है, उस तरह के रोगों को पशु में हो गए हैं तो उनको रिकवरी लेने में भी मदद करके पशुओं में दूध की मात्रा को बढ़ाने में सहायक होता है। तो आप इस इंजेक्शन का जो इस तरह का ये इंजेक्शन आता है वी फाइव इंजेक्शन जो पाँच एम एल में आता है, तो आप इस इंजेक्शन का भी प्रयोग साथ में ज़रूर करवाएं। ये दोनों टीके हैं, टीकों का प्रयोग। जो वी फाइव इंजेक्शन आता है ये पाँच एम एल इंट्रामस्कुलर, ये भी सिर्फ और सिर्फ इंट्रामस्कुलर लगाना है। ये इंजेक्शन जिन पशु में दूध की मात्रा कम हो गई है, पशु कमज़ोर है, तो आप सप्ताह में तीन बार आप इस इंजेक्शन का प्रयोग करवा सकते हैं। यानी कहने का मतलब है कि एक सप्ताह में तीन बार पाँच एम एल इंट्रामस्कुलर, जो पशु कमज़ोर, दूध की मात्रा कम है, यदि आपको पशु हष्टपुष्ट है, कमज़ोर नहीं है, दूध की मात्रा कम हुई है, तो सप्ताह में दो बार आप इस इंजेक्शन का प्रयोग करवा सकते हैं। कहने का मतलब है कि आप उस पशु को ये इंजेक्शन की डोज तीन डोज से लेकर के पाँच डोज से ज़्यादा आपको इसका प्रयोग नहीं करवाना है। अब आप अच्छी तरह लगातार नहीं देना है, अल्टरनेट एक दो दिन छोड़ करके इस इंजेक्शन का प्रयोग कर सकते हैं। कैल्शियम का जो इंजेक्शन है वो लगातार दे सकते हैं, उससे कोई दिक्कत आपके पशु में नहीं होगी। लेकिन ज़्यादा दिन आपको ये नहीं देने, तीन से पाँच दिन डोज आप उस पशु को, एक पशु को लगवानी है, वो भी आपके वेटरनेरियन से। तो ये वीडियो जितना हो सकता है पशुपालक वेटरनरी स्टूडेंट है उनके साथ शेयर करें। इसी तरह की आपको नॉलेज भरी वीडियो इस चैनल पर ऐसे ही मिलती रहेंगी। इसी तरह से वीडियो देखते रहें। थैंक्स, धन्यवाद।